देखिए, जहां तक rahul gandhi जी का जो आरोप है वो तो रोज नित नए आरोप लगाते रहते हैं। वो एक असफल नेता है और स्वाभाविक रूप से कहीं ना कहीं उनकी खींच और उनकी बौखलाहट सामने दिख रही है। वो कह रहे हैं भाजपा और संघ जो है वो फेसबुक, सोशल मीडिया, व्हाट्सएप सभी कुछ कंट्रोल कर रही है। चंद दिनों पहले वो कह रहे थे कि हम लोग तो ईवीएम मशीन भी कंट्रोल करते हैं, इलेक्शन कमीशन भी कंट्रोल करते हैं, सुप्रीम कोर्ट भी कहीं ना कहीं धराशायी हो गई है, इंडिया की आर्मी जो है वो भी उचित काम नहीं कर रही है, आर्मी के चीफ जो हैं वो सड़क के गुंडे हैं। तो आप बताइए, पूरे हिंदुस्तान में सब कुछ बिका हुआ है, सब कुछ खराब है, कुछ अच्छा है तो केवल वो गांधी वाड्रा परिवार है, बाकी सब कुछ खराब है। देखिए, जहां तक साठगांठ का सवाल है और कंट्रोल का सवाल है, मुझे लगता है कि rahul gandhi congress के ऊपर ही कंट्रोल नहीं कर पा रहे हैं, कंट्रोल से बाहर congress जा रही है और उसका प्रलाप rahul gandhi कर रहे हैं।